स्नीहा का सपना था कि उसी कोई बहुत ज्यादा समझदार और स्मार्ट पढ़ा लिखा लड़का मिले लेकिन कहते हैं न जो भागय में होता है होता वही है देख मैं साफ कह रही हूँ लड़की के बाप की पास भर भर के पैसा है अरे एक बार लड़की ने तुझे पसंद कर लिया तो समझ के पैसे की तो नदिया भर जाएंगी लेकिन फिर भी तेरी प्यास नहीं बुझेगी बेटा अरे मा प्रिज में मैंने दो बोतल पानी की रखी है और कैसे प्यास बुझेगी अरे पाचवी फैल मैं बात कर रही हूँ पैसों की प्यास की तु गवान नहीं समझेगा इस बात को बस तुझे लोगों की नौकरी करवा लो वो क्या है न आशिश की मा वो सीधा है और जिसे तु लोगों की नौकरी बोल रही है न वाक्षिश का प्यार है अपने लोगों के लिए जिनसे वो प्यार करता है या जिनसे जुड़ा हुआ है वो अरे जमाना नहीं रहा वो अरे आज की डेट में तो ना बेटा मा का है ना ही पती पत्मी का कैसे बात करें मा चाहे दुनिया यहां कि वहां क्यों न हो जाए मैं आपके बिना नहीं रह सकता ना है मैं आपको कभी दोखा दे सकता हूँ अरे हाँ ठीक है ठीक है देख लड़की को पढ़ा लिखा लड़का चाहिए तो वहां चुप रहे ना जबान खोलेगा तो पता चल बोले ना मा को वो मेरी मा है मैं उनसे बहुत प्यार करता हूँ अच्छा अच्छा बेटा कुछ नहीं कहता बस तयार हो जा चलते हैं और देखते हैं कि कौन है लड़की और क्या चाहती है सभी मिलकर लड़की देखने जाते हैं जहां स्नीहा आशिश को देखकर ही इंप्र स्नीहा को समझ नहीं आता कि वो क्या करें वो आशिश से मिलती है उसकी सादगी उसकी बाति उससे भाजाती है मैंने नहीं सोचा था कि इतना पढ़ा लिखा लड़का मुझे मिलेगा मैं शादी का निकली तेयार हूँ और पिर स्नीहा और आशिश की शादी हो जाती है स्नीहा जो कि खुद भी एक समझदार लड़की थी नहीं नहीं मैं अपने जेवन नहीं दूँगी उसके लिए तो मैंने पहले ही लॉकर खुलवा लिया था माजी ये मेरी कुछ और टिफेशल जूलरी है इसे रख लीजी वैसे मेरी अलमारी में जगा नहीं है ना सास पढ़ाई किया जाती है अरे पाच वी तक भी पढ़ी लिया तो समझो मेरी कृपासे वरना तो जो इसके लक्षन थे ना क्या बताना अचा आशिश जरा बाहर जा और भाग कर टूट पेस्ट ले करा सुपर से मंजन नहीं किया और हाँ फिर जाकर दुकान की सफाई कर देना तेरा छोटा भाई दुकान पर जाने को तयार हो रहा है स्नीहा ये सब सुनकर हैरान रह जाती है वो सोचती है कि आखिर उससे क्या गलती हो गई जो उसके साथ ऐसा हुआ आशिश स्नीहा के पास जाता है सुनो तुमको तो मैंने पहली मुलाकात में ही बताया था कि स्नीहा आशिश की बात ही नहीं सुनना चाती है वो जूर से चिलाती है चुप रहो बिल्कुल गवार कही के कितना पड़ा धोगा हो गया तेरे साथ अब मैं इस गर में नहीं रह सकती प्लीज ऐसी बात मत करो मेरी पत्नी हो तुम जैसे बोलो कि मैं वैसा करूँगा मैं कोशिश करूँगा बाहर जाकर कोई काम ढूण लूँ पर प्लीज मत जाओ चुप रहो गवार कही के मैं तुम्हारे जैसे के बीवी होई नहीं सकती आशिश स्निहा को लाग समझाने की कोशिश करता है लेकिन वो अपने माई के चली जाती है मा चलिया ना स्निहा को मना कर लेकर आते हैं अरे जाओ मनाने जाए मेरी जूती इतना घमन जैसे कलेक्टर हो कहीं की महारानी अरे मैं तो तुझे कहूंगी कि तू भी भूल जा हमने नहीं भगा रहा है खुदी तो गई है मा वो बीवी है मेरी मैं प्यार करता हूँ उससे मैं जा रहा हूँ जलेने वहीं स्निहा की घर पर मा वो तो कुछ कामी नहीं करता घर का नौकर है पाँच भी पास मैं नहीं रह सकती ऐसे आदमी के साथ मा बेटा वो लड़का बहुत अच्छा है उसकी तारीफ मैंने हर किसी से सुनी है तीरा पती है अब तक एक गलत मा के साथ रह रहा था तु सवा रहेगी तो सबर जाएगा तब ही वहाँ आशिश आ जाता है मुझे माफ कर दो स्निहा पर प्लीज मुझे छोड़ कर मत जाओ मेरी मा के जाने के बाद मुझे तुम ही से सारी उम्मीद है तुम जैसा कहोगी मैं करूँगा पर प्लीज मेरे साथ रहो सब के समझाने बुजाने के बाद स्निहा आशिश के साथ घर आ जाती है आ गई महारानी अब आई हो और सचाई भी पता चल गई है तो थोड़ा तमीज से पति के साथ घर दे रसोई संभाल और हम सब की सेवा कर देखो मैं अब इस घर में बटवारा चाती हूँ जो मेरे पति का हिस्सा है वो उसे मिले और वो आज से कोई काम नहीं करेंगे ईसा लेळो लेळो लेकिन कमाओगे क्या खाओगे क्या धूल मिठी अरे तेरा पती किसी कामगा नहीं है, वो तो मेरा बेटा कमा रहा है तो दो रोटी मिल जाती है इसे तभी वहां सनीहा किसी सुरा जाती है मैंने एक बंद फैक्टरी को पहले ही आशिश के नाम कर दिया है और घर के दो तल्ले में एक तल्ला ले लो मैं तो आशिश के पास रहूँगा वकिल थोड़ी दिर में आता ही होगा अरे जाओ जाओ दो दिन मैं भूग से तड़प कर सब वापस आ जाओगे बड़ी आई बहु बेटे वाली फिर क्या था स्निहा आशिश के साथ मिलकर बंद फैक्टरी को खोलती है और मन लगा कर काम करती है दोनों की मेहनत रंग लाती है और आशिश अपनी मेहनत से एक सफल बिजनिसमेन बन जाता है लेकिन एक दिन अरे बहु बेटा आशिश मुझे माफ कर दो मैं भी अब तुम लोगों के साथ रहना चाती हूँ इस कमबक्त ने तो दुकान का बेड़ा गर कर दिया वो तो आशिश था जो सारा दुकान का काम संभालता था बेटा हमारे पास तो खाने को भी नहीं बचा माजी इसे कर्म के फल कहते हैं खेर खाना है तो आपको और आपकी बेटे को काम करना पड़ेगा समझी ए बगवान अब ये दिन आ गए है कि बहु के साथ रहने के लिए मुझे काम करना पड़ेगा बेटा आशिश तु ही समझाना आपनी बीवी को पता है ना मैंने तुझ ही बोल रही है आपको अरे घर में काम काज के लिए बहुत सारे नौकर चाह करें आप आराम से रहें माँ स्निया आशिश का अच्छा और सरल सच्चा व्यवार देखकर मन ही मन सूचती है मेरा पती गवार ही सही लिकिन दुनिया का सबसे अच्छा इंसान है कि अच्छा आराम से अच्छा इंसान है